Hello friends, welcome to Education Ka Adda channel, and today we will continue the remaining part of, uh, the lesson from the Diary of Anne Frank. आज हम कक्षा दसवीं के From The Diary Of Anne Frank part के बचे हुए पार्ट को पढ़ेंगे। और हम लोगों ने देखा कि एन फ्रैंक ने बताया कि उसको जो है कोई दोस्त नहीं मिल रहा है, सच्चा दोस्त नहीं मिल रहा है जिसे वह अपने मन की बातों को बता सके। इसके लिए वह चूज़ करती है कि मैं अपने इन बातों को किसको बताऊंगी या किस पे उतारूंगी या किसको कहूंगी। तो उसने जो है डिसाइड किया पेपर, पेपर को वह जो है अपना फ्रेंड बनाएगी और अपने मन को हल्का करेगी। उसके बाद हम देखते हैं क्या होता है। My father, the most adorable father I have ever seen, didn't marry my mother until he was 36 and she was 25. वो बताती है कि मेरे पिता जो है मोस्ट एडोरेबल, यानी कि सबसे प्यारे पिता मैंने आज तक, अ, देखा है, और उन्होंने डिडंट मैरी माय मदर, मेरी माँ से तब तक शादी नहीं की अंटिल ही वाज 36, यानी कि 36 के एज में जो है उनकी माँ से वो, अ, उनका विवाह हुआ। एंड, uh, she was 25, इस समय जो है वो 25 की थी। My sister Margot was born in, uh, Frankfurt in Germany in, uh, 1926. उसकी जो बहन थी उसका जन्म जो है 1926 में जर्मनी के फ्रैंकफर्ट में हुआ। I was born on, uh, twelve, twelfth June 1929, और बताती है कि उनका जन्म जो है 12 जून 1929 को हुआ। I lived in Frankfurt until I was 4. वो बताती है कि फ्रैंकफर्ट में वो जो है 4 साल की उम्र तक रही। My father immigrated to Holland in 1933. उनके पिता जो है, आ, इमिग्रेट हो गए, यानी जर्मनी से हॉलैंड निवास करने के लिए हमेशा के लिए वो चले गए। My mother Edith Hollander Frank went with him to Holland in September. और सितंबर के माह में जो है वो, अ, और उनकी माँ जो है हॉलैंड में शिफ्ट हो गए। While Margot and, uh, I were sent to Aachen to stay with our grandmother. जबकि जो है उनकी बहन और, एन को उनकी ग्रैंड मदर के पास जो है एच एन पर भेज दिया गया। Margot went to Holland in December and I followed in February when I was plunked down on the table as a birthday present for Margot. वह बताती है कि Margot went to Holland in December. दिसंबर के महीने में जो है मॉगट को हॉलैंड भेजा गया and I followed in February, और मैं जो है फरवरी के माह में वहाँ पहुँची। कैसे पहुँची? I was plunk down. Plunk down का मतलब होता है put down in casual way. Plunk down, मुझको जो है uh, इस तरह से वहाँ पर भेजा गया, मानो क्या हूँ मैं, on the table as a birthday present for Margot, यानी अपने उसकी बहन के लिए बर्थडे गिफ्ट के रूप में जो है मुझको वहाँ पर आ, भेजा गया। I started right away at the Montessori nursery school, और वहाँ जो है आ, ये मॉन्टेसरी नर्स नर्सरी के स्कूल में उन्होंने अपनी पढ़ाई शुरू की। I stayed there until I was six, at which time I started in the first form. और वो बताती है कि मैं वहाँ जो है छः वर्ष के उम्र तक वहाँ मैं रही। At which time I started in the first form, और uh, मैं जो है कक्षा पहली में वहाँ से प्रारंभ की। In the sixth form my teacher was Mrs Cuperus the headmistress. और उन्होंने बताया कि सिक्स तक जो है उनकी टीचर जो थी वो थी मिसेस क्यूपेरस, जो उनकी हेडमिस्ट्रेस थी। At the end of the year we were both in tears as well as we said a heart breaking farewell. वो बताती है कि उनकी जो हेड मिस्ट्रेस थी, जब फेयरवेल हुआ, जब उनका जो है प्राइमरी Education समाप्त हुआ, तो फेयरवेल में दोनों के दोनों we were both in tears, यानी कि एक दूसरे से उनका अटैचमेंट जो है बहुत ज़्यादा हो गया था। तो फेयरवेल के समय हार्ट ब्रेकिंग फेयरवेल, बहुत ही यानी उनको दुख हुआ एक दूसरे से अलग होने होने के समय पर। In the summer of 1941 grandma fell ill and had to have an operation, so my birthday passed with little celebration. वो बताती है कि 1941 में उनकी जो ग्रैंडमा थी, दादी जो थी, वो बीमार पड़ गई and had to have an operation, और एक ऑपरेशन शल्य क्रिया ऑपरेशन करने की जो है आवश्यकता पड़ी। तो इस कारण जो है उनका birthday passed with little celebration, यानी उसके बर्थडे को सामान्य रूप से मनाया गया। ग्रैंडमा डाइड इन जनवरी 1942, और उनकी ग्रैंडमा जो है आ, गुजर गई 1942 में। No one knows how often I think of her and still love her. और नो वन नोज, कोई नहीं जानता है, how often I think of her, कि मैं जो है अक्सर उसके बारे में सोचते रहती हूँ, उनको याद करते रहती हूँ, एंड स्टिल लव, और अभी भी मैं उनसे प्यार करती हूँ। This birthday celebration in 1942 was intended to make up for the other and grandma's candle was lit along with the rest. और बताती है कि आ, जो 1941 में तो उसकी दादी माँ जो है बीमार पड़ गई थी, इसलिए जो उनका सेलिब-, बर्थडे सेलिब्रेशन सामान्य रूप से जनरल वे में मनाया गया था। लेकिन 1942 में क्या हुआ, intended to make up for the others, जो 1941 में कमी रह गई थी उसको जो है 1942 में पूरा गया और धूमधाम से इंटेंडेड इस इरादे से मनाया गया कि मेकअप कर लिया जाए, उस समय जो कमियां रह गई थी उसके बर्थडे सेलिब्रेशन में उसको इस समय पूरा करने के लिए बड़े धूमधाम के साथ जो है उसका जन्मदिन मनाया गया। और grandma's candle was lit along with the rest, और उसके बर्थडे केक पर उनकी दादी की ओर से भी जो है एक कैंडल को जलाया गया था। The four of us are still doing well and that brings me to the present date of twentieth June 1942 and the solemn dedication of my diary. और जो चारों के चारों थे, यानी कि मम्मी पापा और दोनों बहनें, वो बहुत ही अच्छे ढंग से वहाँ पर रह रहे थे। और आज की तिथि 20 जून 1942 में वो आ गए हैं, जहाँ पर उनको the solemn dedication to my diary, diary पर जो है उसको अब कंसंट्रेट करना था, अपनी सभी बातों को शांतिपूर्वक और गंभीरतापूर्वक जो है डायरी पर उतारनी थी, लिखनी थी। यानी कि इसी डेट से उसने डायरी लिखना प्रारंभ किया। Saturday twenty June 1942, dearest Kitty. Who was Kitty? The diary. Our entire class is quaking in, uh, its boots. Quaking in boots means shaking with fear and nervousness. यानी जो एंटायर पूरा, जो पूरा क्लास था वो डर रहा था और, uh, कांप रहे थे उन लोग। क्यों कांप रहे थे भाई? The reason of course is the forthcoming meeting in which the teachers decide who will move up to the next form and who will be kept back. कारण ये था कि जो फोर्थकमिंग अगली जो मीटिंग होने वाली थी उसमें उनके जो टीचर्स थे वो डिसाइड करने वाले थे, निर्णय लेने वाले थे कि who will move up to the next form, यानी कि कौन जो है, कौन कौन जो है अगली कक्षा में प्रवेश करेंगे, and who will be kept back, और किन लोगों को फिर से उसी क्लास में रहना होगा। Half the classes is, uh, making bets, जो आधा क्लास था वो जो है शर्तें लगा रहा था। G N and, uh, I love, Ourselves silly at the two boys behind us, Cian and Jacques, who have staked their entire holiday saving on their bet. वो बताती हैं कि जी एन उसकी फ्रेंड है, G N and I laugh, हम लोग जो है हंसते थे, ourselves silly at the two boys behind us, जो हमारे पीछे दो बच्चे, दो लड़के बैठते थे, उनका नाम है सी एन और जैकस। इन लोग क्या करते थे, who have staked their entire holiday saving, जिन्होंने अपने uh, पूरे हॉलीडे सेविंग को, छुट्टियों में जो पैसे मिलते हैं उसमें जो, यानी उन्होंने जो पैसा अपना जमा किया था उस पूरे पैसे को क्या कर दिया था, स्टेक्ड, बाजी लगा दिया था। किसमें, बेट्स में, शर्त में जो है उन्होंने लगा दिया था। From morning to night it's you are going to pass, no I am not, yes you are, no I am not. वो लोग बताते हैं कि पूरे सुबह से लेके शाम तक बच्चे यही बात करते थे कि तुम पास होने वाले हो, तुम अगली कक्षा में जाने वाले हो, आ, तुम नहीं जाने वाले हो, मैं जाने वाला हूँ, नहीं जाने वाला। उन लोग जो है टेंशन में थे कि कौन कौन जो है पास होंगे और कौन कौन पास नहीं होंगे। Even G S pleading glances and my angry outburst can't calm them down. Even यहाँ तक जो जीएस थी, आ, उनकी जो है प्लीडिंग ग्लांस यानी सिफारिश करना, रिक्वेस्ट करना, प्लीडिंग ग्लांस का मतलब है रिक्वेस्ट करना कि भाई आप लोग बंद करो ये सब बातें करना। एंड माई एंग्री आउटबर्स्ट, और मैं जो है आ, थोड़ा क्रोध से उन लोगों से बातें करती थी, मना करती थी। कांट काम देम डाउन, लेकिन दोनों के दोनों प्रेम से बात करना और गुस्से से बात करना, उन पर कोई भी असर नहीं हुआ और वो हमेशा क्या बातें करते थे, कौन पास होगा कौन फेल होगा। If you ask me, there are so many dummies that about a quarter of the class should be kept back, but teachers are the most unpredictable creatures on the earth. And कहती है कि इफ यू आस्क मी, यदि आप मुझसे पूछेंगे, पूछते हैं तो there are so many dummies, हमारे क्लासरूम में बहुत सारे क्या हैं, डमीज हैं, यानी कि they are not so able to go next form, next class. लोग जो है इस योग्य नहीं है कि पास हो सके, कहने का मतलब है that about a quarter of the class and one fourth of the class are dummies should be kept back, यानी कि इन लोगों को फेल कर देना चाहिए। But teachers are the most unpredictable creature on the earth, लेकिन जो शिक्षक होते हैं वो कैसे होते हैं, अनप्रेडिक्टेबल, कोई उनको भाप नहीं सकता कि वो क्या करने वाले हैं, किसको पास करने वाले हैं, किसको फेल करने वाले हैं, वो उनकी अलग सोच होती है। इस प्रकार जो है एन फ्रैंक कहती है।
I am not so worried about my girlfriends and myself. Anne बताती है कि I am not so worried, मुझको जो है चिंता नहीं, आ, चिंता नहीं थी, और मेरी जो सहेली है, दोस्त है, वो भी जो है हम लोग चिंता नहीं करते थे, हमको लगता था कि हम पास हो जाएंगे। Will make it, हम जो है अगले क्लास में चले जाएंगे। The only subject I am not sure about is maths. और एक सब्जेक्ट बस उसको जो परेशान करता था वो था गणित। Anyway all we can do is wait. कोई बात नहीं, आ, अभी क्या किया जा सकता था, तो ओनली वेट, इंतजार किया जा सकता था। Until then we keep telling each other not to lose heart. और जब तक कि रिजल्ट ना आ जाए हम लोग एक दूसरे से कहते थे कि not lose heart, यानी कि हमको जो है उम्मीद नहीं खोनी है और इंतजार करना है। Wait and watch. I get along pretty well with my all teachers. वो कहती है कि I get along pretty well with my all teachers, है ना, सब शिक्षकों के साथ जो है उसका संबंध बहुत ही अच्छा था। There are 9 of them, 7 man and 2 women. वो बताती हैं कि आ, उनके जो टीचर्स थे वो 9 थे, उनमें से 7 जो है मेल टीचर थे और 2 जो है फीमेल टीचर थे। Mister Keesing, the old fogey who teaches maths, was annoyed with me for ages because I talked so much. वो बताती हैं कि मिस्टर किसिंग, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है इस लेसन में। मिस्टर किसिंग जो क्या थे, ओल्ड फॉगी। ओल्ड फॉगी का मतलब होता है ओल्ड फैशन पर्सन, यानी पुराने ख्यालात के व्यक्ति थे, और वही जो है मैथ्स उनको पढ़ाते थे। Was annoyed with me for ages because I talked so much. वो जो है एन फ्रैंक की आदत थी कि वो ज्यादा बातें करती थी, इससे वो क्या हो जाते थे, एनाइड हो जाते थे, गुस्सा हो जाते थे, चिढ़ जाते थे। After several warnings he assigned me an extra homework. और कई बार जो है एन फ्रैंक को उसके टीचर ने समझाया कि ज़्यादा बात मत किया करो, लेकिन सेवरल वार्निंग, कई चेतावनी के बाद भी जब उसने नहीं माना तो उनके जो टीचर थे किशिंग, उन्होंने उनको एक एक्स्ट्रा होमवर्क दे दिया। और वो क्या था, an essay on the subject a chatter box. A chatter box, what can you write about that? I had worry about that later. I decided I jot down the little in my, uh, sorry, I jot down the title in my notebook, tucked in it my bag and uh, tried to keep quiet. तो उनके जो टीचर थे उन्होंने उनको एक एक्स्ट्रा होमवर्क दे दिया कि चैटर बॉक्स के ऊपर क्या लिखना है, ऐसे लिखना है। चैटर बॉक्स मीन्स जो ज़्यादा बातें करते हैं उसी के ऊपर जो है उनको ऐसे लिखने के लिए कहा गया। तो I had worry about that later. वो कहती कि ठीक है, इसके बारे में बाद में सोचूंगी। I jotted down the title on the title in my notebook. उसने जो है अपने नोटबुक पर उस टाइटल को लिख लिया, किसके ऊपर उसको निबंध लिखना है उसके ऊपर। एंड टक्ड, और उसको क्या कर लिया, आ, अपने बैग में रख लिया। And try to keep quiet, और थोड़ा सा प्रयास की कि मैं जो है शांत रह पाऊं। That evening I had finished the rest of my homework. The note about the essay caught my eye. और उस शाम को उसने अपने सभी होमवर्क को पूरा किया, तभी जो है अचानक उसको याद आता है the note about the essay caught my eye, यानी एसे के बारे में जो है उसको पता चलता है, याद आता है। I began thinking about the subject while chewing the tip of the fountain pen. वह जो है अपने पेन के टिप को चबाते हुए सोचती है उसके बारे में कि मैं क्या लिखूं, कैसे करूं। Any, anyone could ramble on and uh, leave big spaces between the words, but the trick was to come up with convincing argument to prove the necessity of talking. तो यहाँ पर जो है एन फ्रैंक की एक क्वालिटी हमारे पास उभर के आती है। वह कहती है कि एनीवन could ramble on, कि कोई भी व्यक्ति रैम्बल ऑन कर सकता है, टॉक और राइट एमलेसली फॉर लॉन्ग, यानी कि आ, बिना मतलब के कुछ भी जो है आ, लिख सकता है, उद्देश्यहीन लिखना, लंबा लंबा लिख देना, आ, जगह छोड़ छोड़ के लिख देना और पेज को भर देना, कर सकते हैं। But the trick was to come up with convincing argument to prove the necessity of talking. वह कहती है कि यदि हम कुछ लिख रहे हैं या बोल रहे हैं तो क्या होना चाहिए, उसमें कुछ तथ्य होना चाहिए, फैक्ट्स होना चाहिए, जिससे सामने वाला व्यक्ति जो है आपकी बातों पर सहमत हो। इसलिए वो कन्विंसिंग आर्ग्यूमेंट, तर्क जो है उसमें डालना चाहती थी, जिससे जो चैटर बॉक्स, चैटर बॉक्स के रूप में कौन है, एन फ्रैंक ही, एन फ्रैंक ही स्वयं है, क्योंकि वह जो है बहुत ज्यादा बोलती थी। तो वह प्रयास करती है कि मैं इसको ऐसा लिखूंगी कि अपने आप को मैं सही साबित कर सकूं। इसके लिए मुझको क्या करना पड़ेगा, कन्विंसिंग आर्गुमेंट इसमें लिखना पड़ेगा, उसने बताया है। I thought and thought and suddenly I had an idea. वह कहती है कि मैं बहुत सोची सोची तभी जो है अचानक से मेरे मन में एक आइडिया आया। I wrote the three pages Mister Keesing had assigned me and was satisfied. मैंने जो है इस पर तीन पेज लिखे और वो जो है इससे संतुष्ट हुए। I argued that talking is a student's trait and that I would do my best to keep it under control. उसने बताया कि आर्ग्यू किया, तर्क दिया कि टॉकिंग, बात करना इज अ स्टूडेंट्स ट्रेट, बच्चों की क्या है, क्वालिटी है, and that I would be my best to keep it my keep it under control, और जो है मैं अपना सबसे अच्छा प्रयास करती हूँ कि मैं इसको क्या कर सकूँ, कंट्रोल, अंडर कंट्रोल रख सकूँ, यानी ज़्यादा बातें ना करूँ। बट लेकिन that I would never be able to cure myself, लेकिन मैं प्रयास तो करती हूँ कि मैं जो है चुप रहूँ, लेकिन मैं चुप नहीं रह पाती हूँ, क्योर नहीं कर पाती हूँ, यानी कि चुप नहीं रह पाती हूँ। Of the habit since my mother talked as much as I did, if not more, and uh, that there is not much you can do about inherited traits. वह कहती है कि मैं प्रयास तो करती हूँ चुप रहने की, लेकिन नहीं रह पाती हूँ, क्योंकि since my mother talked as much as I did, जितना मैं बात करती हूँ उतना जो है मेरी माँ भी बातें करती हैं। I did if not more, यदि मुझसे ज़्यादा बातें नहीं करती हैं तो मैं जितना करती हूँ उतना तो वो भी करती है। And that there is not so much you can do about inherited traits, और इस पर आप क्या करेंगे जो क्या हो, इनहेरिटेड ट्रेट्स हो, यानी qualities physical और mental that one gets from one's parents, यानी कि ये वंशानुगत अपने पूर्वज से प्राप्त क्या है, क्वालिटी है, हमारे जीन में ही है कि हम ज़्यादा बातें करें। तो इस पर आप क्या कर सकते हैं, मैं प्रयास तो करती हूँ लेकिन मैं आ, चुप नहीं रह पाती हूँ। Mister Keesing had a good laugh at my argument, but when I proceeded to talk my way through the next lesson he assigned me a second essay. Keesing ने जो है उनके तर्कों पर थोड़ा सा हंसा। And when I proceeded to talk, और जब मैंने फिर से बातें की तो नेक्स्ट लेसन में उन्होंने क्या कर दिया, मुझको सेकंड असाइनमेंट दे दिया, फिर से जो है काम दे दिया, सेकंड एसे दे दिया। This time it was suppose to be an to be on an incorrigible chatterbox, और इस टाइम जो उनको टाइटल uh, दिया गया था वो था इनकोरिजिबल चैटरबॉक्स। इनकोरिजिबल का मतलब होता है something that can not be corrected, usually a bad quality. यानी कि उन्होंने बताया, कहा कि जो चैटर बॉक्स होते हैं या ज़्यादा बातें करते हैं वो अच्छी क्वालिटी नहीं है, इस पर जो है तुम लिखो। उनका कहने का मतलब था कि तुम जब इसके बारे में लिखोगी, सोचोगी, समझोगी तो क्या करोगी, तुम सुधर जाओगी, ऐसा जो है उनके टीचर चाहते थे। लेकिन देखते हैं क्या होता है। I handed it in and Mister Keesing had nothing to complain about for two whole lessons. मैंने इसके बारे में भी लिखा और uh, nothing to complain about for two whole lessons. दो लेसन के लिए जो है उन्होंने मुझको कुछ भी नहीं कहा। However, during the third lesson he had finally had enough and Frank, as punishment uh, for talking in class, write an essay entitled Quack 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 said Mistress Chatterbox. और तीसरे क्लास में जो है उनके टीचर जो थे वो गुस्सा हो जाते हैं और कहते हैं कि इनफ, बहुत हुआ, and Frank, as a punishment for talking in class, class में जो है बातें करने के कारण जो है आ, तुमको क्या करना पड़ेगा, एक ऐसे लिखना पड़ेगा जिसका टाइटल है, शीर्षक है quack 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 said mistress Chatterbox. तो अब उन्होंने ये नया टॉपिक दिया जिसपे ज़्यादा बातें करने वाली चैटर बॉक्स, क्वैक क्वैक करते रहने वाले चैटर बॉक्स के बारे में जो है लिखने को कहा गया। द क्लास रोर्ड, और पूरी क्लास जो है उस पर हंसी। I had to laugh, I had to laugh too, मैं भी जो है इस पर हंसी कि बार बार जो है सर मेरे को नए असाइनमेंट दे रहे थे। Though I had nearly exhausted my ingenuity on the topic of chatterbox, यद्यपि मैंने क्या कर लिया था कि जो भी बातें थी उसको मैंने इनजेन्यूटी यानी सरलतापूर्वक जो है इस टॉपिक पर, चैटर बॉक्स पर पूरी अपने मन की बातों को तो मैंने लिख लिया था, मेरे पास कोई भी विचार अब नहीं बचे थे। It was time to come up with something else, something original. और इस बार जो है कुछ नए चीज़ें मुझको लिखनी होंगी और वो भी कैसी होनी चाहिए, ओरिजिनल, ओरिजिनल होनी चाहिए, सही होनी चाहिए। My friend Sen, who is good at poetry, offered to help me write the essay from uh, beginning to end in verse and uh, I jumped for joy. और उसकी एक दोस्त थी जो सैन थी, वो कैसी थी, गुड एट पोएट्री, यानी कविता पर जो है बहुत ही अच्छी पकड़ थी उसकी। वो कहती है कि ऑफर्ड टू हेल्प, वो कहती है कि मैं तुम्हारी सहायता करूंगी, चिंता मत करो। तो the essay from beginning to the end, यानी एसे लिखने में शुरू से आखिर तक वह जो उसकी मदद करेगी। यह सुनकर जो है वह जंप फॉर जॉय, प्रसन्नता से खिल उठती है। Mister Keesing was trying to play a joke on me with this ridiculous subject, but I had made sure the joke was on him. तो कहती है कि मिस्टर जो किशिंग है ना, जो सर थे, वो क्या कर रहे थे, trying to play a joke, मेरे मेरा मजाक उड़ाना चाहते थे on me with this ridiculous subject. ये उटपटांग सा सब्जेक्ट देकर वह चाहते थे कि मेरा जोक बने, यानी मेरा जो है मजाक उड़े क्लास में। लेकिन इस समय हमने ऐसा प्रिपेयर किया था कि मजाक जो है उन्हीं का उड़ जाए। But I had make sure the joke was on him, यानी कि मैंने इतना अच्छा लिखा था कि मजाक जो है उन्हीं का आ, उड़े। I finish my poem and it was beautiful. मैंने जो है पोएम खत्म किया और ये बहुत ही सुंदर था, अच्छा था, शानदार था। It was about a mother duck and a father swan with three baby ducklings who were beaten to death by the father because they quacked too much. वो जो है यहाँ पर जो है एन फ्रैंक के विचारों को बताया गया है, कैसे वो लोगों को कन्विंस कर सकती थी। वो देखिए वो कितने वर्षों की थी, मात्र तेरह वर्ष के उम्र में उसने लिखना प्रारंभ किया था और पंद्रह वर्ष के उम्र तक जो है वो मर गई थी। जो हम पढ़ रहे हैं वो किसने लिखा हुआ है, तेरह साल की एक छोटी सी स्कूल गर्ल ने लिखा है। और कितनी गंभीरता पूर्वक बातें और अपनी बातों को सही साबित करने के लिए कैसे आर्गुमेंट्स देना है वो जो है यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया है। देखिए टीचर ने उनको सब्जेक्ट दिया कि क्वैक क्वैक क्वैक, दिन भर जो बातें करते रहते हैं इन पर आप लिखिए। तो लिखने के लिए तो कोई भी कुछ भी लिख सकता है, लेकिन सही निबंध या सही ऐसे तब होता है जब जो कंटेंट उसमें लिखे गए हैं वो उसको जस्टिफाई करे। तो उसने देखिए क्या कहा इस बार, it was about a mother duck and father duck. अब जो है उसने कहानी बना दिया कि एक मदर डक थी, एक फादर स्वान था और उसके दो बच्चे थे। और क्या करते थे, हमेशा बातें करते थे। Who were beaten to death, और उसको इतना पीटा गया कि उसकी मृत्यु हो गई। By the father because they quacked too much, क्योंकि वो इतना ज्यादा बातें करते थे कि उसके पिताजी गुस्सा होके उसको बीटन टू डेथ, मरते तक मार दिया। Luckily Mister Keesing took the joke the right way. Luckily यानी सौभाग्य से जो उनके सर थे उन्होंने इस जोक को अन्यथा नहीं लिया। He read the poem to the class, adding his own comments and to several other classes as well. उनको भी बहुत पसंद आया कि किसी के नेचर को हम नहीं बदल सकते हैं, और नेचर को यदि हम बदलने का प्रयास करें तो आ, उसका अंत हो सकता है। तो इस प्रकार जो है उनको यह बातें जो है समझ में आई कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको हम नहीं रोक सकते हैं। और उनको इतना अच्छा लगा कि वह जो है अपने कमेंट्स डाल के भी इसको उनके क्लास में और अदर क्लास में भी जो है सब लोगों को सुनाया। Since I have been allowed to talk and haven't been assigned any extra homework. और इसके बाद से जो है उनको आ, क्लास में बात करने का परमिशन मिल गया और कभी भी and haven't been assigned any extra homework, उसको जो है और एक्स्ट्रा होमवर्क कभी नहीं दिया नहीं दिया गया। On the contrary Mister Keesing's always making joke on this days. और इन सब चीज़ों से एक और बदलाव आया। क्या बदलाव आया कि मिस्टर केसिंग जो ज़्यादा बात करने से रोकते थे वो जो है एक उनके मन में ऐसा आया कि एक परिवर्तन सा आ गया और वो क्या करते थे, always making joke this days, यानी कि अपने क्लास में जो है जोक वोक भी करते रहते थे, यानी कि बच्चों से फ्रेंडली बिहेव वो करते थे। योर्स एन। तो ये जो है extracted from the diary of a young girl with slight adaptation, ये जो है उनके डायरी का कुछ मुख्य अंश जो है यहाँ पर लिया गया है। इस प्रकार ये लेसन समाप्त होता है। यदि वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो जरूर लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और जिन लोगों ने Education Ka Adda channel को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।